आज बात करने वाले हैं JavaScript के अंदर Primitive Datatypes के बारे में और Objects के बारे में, और क्या डिफरेंस है Primitive Datatypes और Objects में। JavaScript के अंदर सात Primitive Datatypes होते हैं। Primitive Datatypes fundamental data types होते हैं, वो डेटा टाइप्स जो कि JavaScript के अंदर बिल्ट इन होते हैं। हमारे पास सात Primitive Datatypes होते हैं JavaScript के अंदर। इसको याद करने के लिए मैं एक चीज इस्तेमाल करता था, N N, S S, B B और यू. एन एन का मतलब नल और नंबर, एस एस का मतलब सिंबल और स्ट्रिंग, बी बी का मतलब बूलियन और बिग इंट, और यू का मतलब अनडिफाइंड। डेटा टाइप अगर आप लोगों को नहीं मालूम तो डेटा टाइप का मतलब होता है कि किस वेरिएबल के अंदर किस तरह का कंटेंट स्टोर किया जा सकता है। जैसे कि एक स्ट्रिंग स्टोर की जा सकती है, नंबर स्टोर किया जा सकता है। इन सारे टाइप्स के बारे में हम लोग जानेंगे इस वीडियो के अंदर। Object के बारे में अगर मैं आप लोगों को बताऊं तो ये की वैल्यू पेयर्स होते हैं। जो की होती है वो एक साधारण सी स्ट्रिंग हो सकती है, एक नंबर हो सकता है, और जो वैल्यू होती है वो किसी भी तरह का डेटा टाइप हो सकता है। सात तरह के Primitive Datatypes होते हैं और नॉन Primitive Data Type हमारा Object होता है JavaScript के अंदर। हम लोग चलेंगे अब कंप्यूटर स्क्रीन में और देखेंगे कि JavaScript के अंदर Primitive Datatypes और नॉन Primitive Datatypes किस तरह से डिफाइन करते हैं। Let's get started. So पिछले वीडियो में हम लोगों ने डिफरेंस देखा था लेट, वैर और कॉन्स्ट में कि क्या डिफरेंस है, लेट, वैर और कॉन्स्ट में से कौन सा कब क्यों यूज़ करना चाहिए। आज हम बात करने वाले हैं Primitive Datatype और Objects के बारे में। तो सबसे पहले Primitive Datatype समझाने के लिए आप लोगों के लिए एक रैपल बना देता हूँ। बाय the way मैंने ये सारी की सारी रैपल्स बहुत अच्छी तरह से ऑर्गेनाइज कर रखी हैं, वन टू थ्री फोर करके। जैसे जैसे कोड अपलोड होता जाएगा वैसे वैसे आप लोगों को वीडियो के करस्पॉन्डिंग कौन सा कोड है ये पता चल जाएगा, इसलिए इस तरह से मैंने ऑर्गेनाइज की हुई है। अब मैं क्या करूँगा, इसका नाम रखूँगा zero four underscore primitives underscore objects, ठीक है। क्योंकि इस वीडियो में हम लोग Primitives और Objects के बारे में बात कर रहे हैं, इसलिए मैंने इस तरह से रैपल बना दी है। नेक्स्ट करूँगा मैं, और नेक्स्ट करने के बाद ये क्या दिक्कत आ रही है भाई, नो रैपल्स फाउंड, ये क्या कह रहा है यहाँ पर। अरे मुझे एक नई रैपल बनानी है यार, पब्लिश थोड़ी ना करनी है कोई रैपल, मुझे एक नई रैपल बनानी है। तो मैं नई रैपल बनाऊँगा, plus new REPL node JS, इसका नाम रखूँगा Primitives Objects, create REPL, ठीक है। और ये रैपल मेरी बन गई, ठीक है। अब यहाँ पर मैं काम करूँगा। अब आप देखना यहाँ पर मैं करने क्या वाला हूँ। सबसे पहले आप लोगों को बताता हूँ Primitive Datatypes क्या होते हैं। JavaScript के अंदर सात Primitive Datatypes होते हैं। डेटा टाइप का क्या मतलब होता है? डेटा टाइप का मतलब ये होता है कि कोई भी एक पर्टिकुलर वेरिएबल जो होल्ड कर रहा है सामान वो किस प्रकार का है। जैसे मान लो कि आपके घर में सामान आता है बहुत सारा, और उस सामान में से कुछ सामान आपका आता है खाने का, कुछ सामान आता है आपका कीटनाशक, कुछ सामान आता है आपका इलेक्ट्रॉनिक का। तो आपने एक तरह से तीन चार बॉक्सेस बना दिए। आप कह रहे हो कि भाई ये वाले बॉक्स में रखूँगा मैं कीटनाशक दवाई, ये वाले बॉक्स में रखूँगा मैं खाने का सामान, और ये वाले बॉक्स में मैं रखूँगा क्या, ये वाले बॉक्स में रखूँगा मैं अपना इलेक्ट्रॉनिक्स का सामान, ठीक है। तो तीन अलग अलग बॉक्सेस बना दिए और उन तीनों में अलग अलग हमने जो है डेटा रख दिया है। अब जिस तरह से आप लोग एक बॉक्स में, जिसमें मान लो आपने आ, सोचा था कि कीटनाशक रखोगे, अगर कल आप उसमें इलेक्ट्रॉनिक का सामान भी रखने लग जाते हो तो कोई दिक्कत नहीं है, आप रख ही सकते हो। तो JavaScript में भी हम लोग ऐसा कर सकते हैं, यानी कि अगर एक स्ट्रिंग बनी हुई है पहले और वो ए नाम के वेरिएबल में है, तो ए नाम के वेरिएबल में कल एक नंबर भी आ सकता है। लेकिन क्या ये करना अच्छी प्रैक्टिस होगी? एब्सोल्युटली नॉट, ये करना एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं होगी। विद ऑल दिस सेड, अब मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ यहाँ पर कि जो सात तरह के Primitive Datatypes हैं JavaScript के अंदर, वो हम किस तरह से याद करेंगे और किस तरह से हम लोग उसको इम्प्लीमेंट करना देखेंगे, ठीक है। तो मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले क्या बताया था, N N B B S S और यू, ठीक है, N N B B S S और यू, ठीक है। अब ये क्या है, अब आपको ये क्या है, ठीक है। सबसे पहले मान लो मैं लिखता हूँ let A is equal to, मैंने लिखा let A is equal to null, ठीक है। फिर मान लो मैंने लिख दिया let B is equal to number, ठीक है, एक नंबर, कोई सा भी नंबर, एक्चुअल नंबर, ठीक है। फिर let C is equal to एक कोई सी भी बूलियन जो कि ट्रू या फॉल्स हो सकती है, कैन ऑल्सो, कैन ऑल्सो क्या हो रहा है, ऑल्सो बी फॉल्स, ठीक है।
Поїхали.
फिर मैं बनाऊंगा मान लो let D is equal to, और इसको मैं बनाना चाहता हूँ मान लो एक बिग इंट, ठीक है।
Класно. А тепер навпаки.
तो बिग इंट JavaScript में मैं बना सकता हूँ कुछ इस तरह से, ठीक है। मान लो मैं यहाँ पर इस तरह से दे रहा हूँ, एक बड़ा इंटीजर में दे सकता हूँ। फिर let E is equal to, मान लो मैं बनाता हूँ एक स्ट्रिंग हैरी, डबल कोट के अंदर किसी भी चीज़ को मैं डाल दूंगा JavaScript में वो स्ट्रिंग बन जाएगी, ठीक है। फिर मान लो मैं लिखता हूँ let F is equal to, और मान लो मैं एक सिंबल बनाता हूँ, ठीक है। तो कुछ इस तरह से मैं सिंबल बना सकता हूँ और इस सिंबल को डिस्क्रिप्शन दे सकता हूँ, I am a nice symbol. Symbol के बारे में हम पढ़ेंगे आने वाले टाइम में। ये एक Primitive Datatype है। एफ के बाद आता है जी, ठीक है, और यहाँ पर मैं लिख दूंगा अनडिफाइंड। अब सबसे पहले तो मैं आप लोग को ये दिखाना चाहता हूँ कि जब मैं इस प्रोग्राम को रन करूँगा तो कोई भी एरर नहीं आने वाला। तो आप देख सकते हो कि कोई भी एरर नहीं आया। अब मैं अगर यहाँ पर कंसोल डॉट लॉग करूँगा ए से लेकर A B C D E F G और एच, ठीक है, एच है ही नहीं कुछ, जी तक। अगर मैं कंसोल लॉग करूंगा तो आप लोग को ये सारे प्रिंट होते हुए नजर आएंगे। सबसे पहले नल प्रिंट हुआ, फिर ये नंबर प्रिंट हुआ, फिर ट्रू प्रिंट हुआ, फिर 567 जो कि एक बिगिंट था वो प्रिंट हुआ। अब अगर मान लो मैं यहाँ पर बिगिंट 567 प्लस बिगिंट मान लो 5 करता हूँ, ठीक है, या बिगिंट 3 करता हूँ, 570 हो जाएगा ये। और इसके बाद इसको रन करता हूँ तो आप देखोगे कि ये 570 बिगिंट बन जाएगा, ठीक है। तो ये 570 एक बिगिंट बन गया। हम बिगिंट के बारे में भी आने वाले वीडियोस में पढ़ेंगे, ठीक है। अभी के लिए आप बस इतना समझो, ये एक स्ट्रिंग है, ठीक है, ये एक सिंबल है। अब मान लो मुझे ये पता करना है कि एफ किस टाइप का वेरिएबल है, तो मैं यहाँ पर लिख दूंगा console dot log type of, मान लो मैंने डी लिख दिया, ठीक है। तो डी क्या है, डी एक बिगिंट है।
तो मुझे यहाँ पर पता चल जाएगा ये बिगिंट है, ठीक है। तो ये बिगिंट यहाँ पर आप देख सकते हो प्रिंट हो गया। इसका मतलब मैं डी का टाइप पता लगा सकता हूँ कंसोल डॉट लॉग करके कि डी जो है वो एक बिगिंट है, ठीक है। तो I hope कि ये चीज़ समझ में आई आप लोगों को। सात तरह के Primitive Datatypes हैं। इन डेटा टाइप्स का क्या काम है, नल क्या है, हम देखेंगे आने वाले वीडियो में। नल का मतलब कि एक ऐसा वेरिएबल जिसको हम एक्सप्लिसिटली कह रहे हैं कि यार कुछ है ही नहीं इसके अंदर, ठीक है। अनडिफाइंड का मत-, मतलब कि उस वेरिएबल को कुछ दिया ही नहीं गया अभी तक, ठीक है। आप लेट जी करके छोड़ दोगे तो वो अनडिफाइंड ही रहेगा, ठीक है। मैं आपको ये बात दिखाना चाहता हूँ कि अगर आप लेट जी करके भी छोड़ दोगे ना तो अनडिफाइंड ही रहेगा। देखो ये अनडिफाइंड ही रहा, ठीक है। तो इक्वल्स टू अनडिफाइंड करने की ज़रूरत भी नहीं है, ठीक है। नल आपको एक्सप्लिसिटली बोलना पड़ेगा कि ये नल है, ठीक है। जब कोई चीज़ नल होती है इसका मतलब आपने एक्सप्लिसिटली बोला हुआ है कि ये चीज़ नल है। B is equal to three forty five मैंने कर दिया, एक नंबर है, ये तो बहुत ही क्लियर है। C is equal to true या फॉल्स, ठीक है, तो ये बूलियन है। अगर मैं टाइप ऑफ सी करूँगा यहाँ पर तो बूलियन आएगा, ठीक है। तो बूलियन एक हमारे पास Primitive Datatype होता है। तो मैंने ये सारे Primitive Datatypes लिखे हुए हैं, ठीक है, और इनको याद करने का तरीका है N N B B S S U, ठीक है। कोई एफ सी, अ, थ्योरी नहीं है N N B B S S U, बस याद करने का तरीका है कि N N B B S S U अगर आपने रट लिया तो कहीं पे भी आप हिसाब लगा के बता सकते हो, ओके एन फॉर नल हो गया, एन फॉर नंबर हो गया, बी फॉर बाइट हो गया, बी फॉर बुलियन हो गया, स्ट्रिंग सिंबल हो गया और अनडिफाइंड हो गया। तो आप साथ के साथ Primitive Datatype किसी के मुंह पे बोल सकते हो। क्या आपको ज़रूरत पड़ेगी बोलने की? शायद ना पड़े, लेकिन इंटरव्यू में अगर किसी ने पूछ लिया आपसे कि सात Primitive टाइप डेटा टाइप्स होते हैं कौन से होते हैं, तो आप वहाँ पर ये भी नहीं बोल सकते ना कि यार मैं रटने नहीं बैठा हूँ और मतलब अच्छा नहीं लगता है। कम से कम एक लैंग्वेज आप लोग मास्टर कर रहे हैं, उसकी सात Primitive Datatypes हैं, वो तो आप लोग को याद रखनी पड़ेगी यार, ठीक है। तो यहाँ पर नल 345, ट्रू, बिगिन 567 और बिगिन 3, इनको मैंने ऐड करके दिखा दिया, ये दिखाने के लिए ये इंटीजर ही है। फिर इसके बाद हमने स्ट्रिंग देखी, हैरी नाम की एक स्ट्रिंग बनाई। सिंबल क्या होता है मैं आने वाले वीडियोस में आप लोग को बताऊंगा। ये अनडिफाइंड होल्ड करेगा क्योंकि इसमें मैंने कुछ डाला नहीं है एक्सप्लिसिटली। तो इस तरह से जो है A B C D E F G और सी का टाइप हमने देख लिया और ए बी ए से लेके जी तक सबको कंसोल लॉग करा दिया। तो ये तो हमारा Primitive Datatypes हो गए, ठीक है। मैं यहाँ पर लिख देता हूँ प्रिमिटिव इन JS, ठीक है। अब हम लोग बात करेंगे Objects की, ठीक है। Objects क्या होते हैं? Objects होते हैं की वैल्यू पेयर्स। जो Objects होते हैं वो नॉन Primitive Datatype होते हैं, ठीक है। An object in JavaScript is created as follows. आप यहाँ पर एक कांस्टेंट Object बना सकते हो, आप लिख सकते हो कॉन्स्ट और आप लोग लिख सकते हो आइटम इज इक्वल टू और आप लिख सकते हो हैरी ट्रू और आप लिख सकते हो, um, let us से शुभ, आप लिख सकते हो फॉल्स, आप लिख सकते हो लविश और यहाँ पर आप लिख सकते हो कुछ इस तरह से 67। आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो रोहन, अरे रोहन कहाँ जा रहे हो तुम, रोहन और इसके बाद आप यहाँ पर वैल्यू में कुछ भी दे सकते हो। मान लो मैं यहाँ पर अनडिफाइंड देता हूँ रोहन को, तो अब मैं क्या कर सकता हूँ, इस Object को लुकअप कर सकता हूँ, ठीक है। तो मैं इसको थोड़ा इस तरह से लिख लेता हूँ, थोड़ा एक्सप्लेन करना ईजी रहेगा। कॉन्स्ट आइटम इज इक्वल टू, मैंने एक स्पेस दे दी यहाँ पर, थोड़ा कोड फॉर्मेटिंग रहती है तो मज़ा आता है, ठीक है। तो ये करने के बाद अब मैं क्या करूँगा, अगर मान लो मैंने यहाँ पर लिख दिया कंसोल डॉट लॉग और मैंने यहाँ पर लिख दिया आइटम हैरी, तो क्या प्रिंट होगा, ट्रू प्रिंट होगा। तो एक तरह से एक डिक्शनरी बन गई है, ठीक है। इसको डिक्शनरी नहीं Object बोलते हैं, Python में इसको डिक्शनरी ज़रूर बोलते हैं, लेकिन हम Python नहीं सीख रहे हैं अभी, हम JavaScript सीख रहे हैं, तो इसको हम Object ही बोलेंगे। बहुत सारे लोग जो Python से JavaScript में आते हैं वो Object को डिक्शनरी बोलते हैं, ठीक है, जो कि गलत होता है। डिक्शनरी नहीं बोलना, Object बोलना। अगर आप अपने फेलो JavaScript डेवलपर्स के साथ बात करोगे और उनको डिक्शनरी बोलोगे तो वो बुरा मानेंगे, ठीक है, तो हम नहीं चाहते कोई ऑफेंड हो। अब यहाँ पर हैरी ट्रू, शुभ फॉल्स। अगर मैं यहाँ पर मान लो कोई ऐसी चीज़ लिख देता हूँ जो इस Object में है ही नहीं, तब क्या होगा? तब आप देखो मैं इसको रन करूँगा तो यहाँ पर अनडिफाइंड आ रहा है, कह रहा है भाई है ही नहीं तुम्हारे इस Object में ये की। लेकिन अगर मैं यहाँ पर रोहन लिखूंगा कुछ इस तरह से तो क्या होगा, इसको मैं रोहन लिखूंगा इस तरह से तो ये अनडिफाइंड प्रिंट कर देगा, ठीक है। शुभ लिखूंगा तो, तो फॉल्स प्रिंट होना चाहिए और हो भी रहा है, ठीक है, तो फॉल्स प्रिंट हो रहा है, शुभ मैंने यहाँ पर लिखा। तो आई होप कि आप समझ गए Objects किस तरह से काम करते हैं JavaScript में। आप में से कई लोग पूछोगे काम क्या है Objects का। देखो Objects का काम ये है, आप की वैल्यू पेयर्स बना सकते हो। जब आप की वैल्यू पेयर्स इस तरह से बनाओगे तो आप उसको लुकअप कर सकते हो, एक डिक्शनरी बना सकते हो, एक मैपिंग बना सकते हो, स्टूडेंट्स मार्क्स की मैपिंग बना सकते हो, आप बना सकते हो लेटेस्ट से कौन सा आइटम कितने का है, आइटम प्राइस की मैपिंग बना सकते हो। आप लोग नेम और क्लासरूम, कौन सा स्टूडेंट कौन से क्लासरूम को बिलोंग करता है उसकी मैपिंग बना सकते हो। और जब भी आपको पता करना है कौन सा स्टूडेंट कौन से क्लासरूम में बैठता है, आप सीधे इस तरह से इस तरह का सिंटैक्स यूज़ करके लुकअप कर सकते हो, तो ईजी हो जाता है थोड़ा। हम Objects को और देखेंगे आने वाले वीडियोज़ में, बट ये बेसिक्स हैं Objects के। तो दो तरह के डेटा टाइप्स, Primitives और नॉन Primitive डेटा टाइप जो कि Object होते हैं, ठीक है। तो मैं यहाँ पर लिख देता हूँ इसको नॉन Primitive डेटा टाइप, ठीक है, जो कि Objects होता है JavaScript के अंदर, ठीक है। आई होप कि आप लोग समझ गए इस चीज़ को और आप लोग को मज़ा भी आया इस वीडियो को देखकर। अगर आप लोगों ने अभी तक JavaScript की playlist एक्सेस नहीं करी तो उसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.